ये देश जवान का सम्मान सिर्फ दो जगह करता है, जब वो बॉर्डर पे रहता है तब, और जब वो शहीद होके तिरंगे में लिपट के आता है तब। बाकी अगर इस देश का जवान सड़क पे मार खाए और उसे दौड़ा दौड़ा के मारा जाए, उसके परिवार वाले को गाली दिया जाए और वो रिकॉर्डिंग वायरल हो जाए, उसके बावजूद भी इस देश के लोगों को कोई मतलब नहीं है। और साथ ही साथ अभी कल ही इसी चंपारण में अमित शाह जी आए थे और गरज गरज के बोल रहे थे कि जहां तक पहाड़ दिख रहा है वहां तक लोग खड़े हैं। पहाड़ पे चढ़ के लोग जो है अमित शाह जी का भाषण सुन रहे थे, जिस चंपारण में एको को पहाड़ नहीं है उसके बावजूद, जरा सोचिए। और वही लोग, वही नेता जो है ना, ये आतंकवादी का घर नहीं है, ये भारतीय सेना के एक जवान का घर है, एक स्वाभिमानी व्यक्ति का घर है जो बॉर्डर पे अपने जान को कुर्बान करने के लिए तैयार है। उस जवान को जो है रक्सौल में बेवजह दौड़ा दौड़ा के मारा गया और उनके परिवार वाले ये लोग हैं। और जानते हैं क्या हुआ? दौड़ा के मारा भी गया और दौड़ा के जेल में भी डाल दिया गया। कमाल की बात यह है, वीडियो वायरल होने के बाद भी जेल में डाल दिया गया। और देखिए अब इन लोगों से पूछे कि आपका पति मार खाए हैं, कैसा महसूस कर रही हैं, यही पूछे क्या करें। तीन दिन चार दिन पहले की घटना है, एग्जाम देने गई थी ये बेचारी, एग्जाम ही देने गई थी ना आप लोग। अच्छा क्या हुआ था उस दिन बताइए।
जी, हम लोग एग्ज़ाम देने जा रहे थे।
हाँ।
तब एक आदमी मतलब रोड से ऐसे मतलब ऐसा नहीं होता है तो क्रॉस कर रहे थे तो उनके शीशा से थोड़ा हाथ में सट गया।
हाँ। हाँ। हाँ, लुकिंग ग्लास है।
जी, तो गिर पड़े।
हाँ।
बस हम लोग गाड़ी में से निकल के आके जो मेरे जीजू थे हम लोग सब कोई दौड़ के जाके उठाए, बोले अंकल जी कहाँ चोट लगा है, ऐसे करने लगे।
हाँ।
और उसके बाद बोले चलिए आपको जो इलाज होगा हम लोग कराएंगे।
हाँ।
तो बोले ठीक है, वो अपने घर पे कॉल करके बुला दिए। बहुत सारे लोग आ गए, लगे यहाँ पे गाली गलौज हम लोग को मार पीट करने। उसी समय जितेंद्र सर आए, उनसे हम लोग बोले जो सर देखिए ऐसे करें लोग, बोले हम क्या कर सकते हैं, इन लोगों की संख्या ज़्यादा है, तुम लोग कम है, यहीं पे कुछ डालेगा लो, मार डालेगा लो। तो जी, पुलिस वाला बोले।
मतलब पुलिस वाले बोले? हाँ। हाँ।
तो हम लोग ऐसे पकड़ने सर चलिए, तो बोले जो चलो गाड़ी थाना पर लगाओ। तो मेरे जीजू बोले जो हम आ रहे हैं सबको छोड़कर, तो थाना पर गाड़ी लगाए। तो बोले जो साला एक बार में बोले हैं माधर चोद तुमको समझ नहीं आ रहा है थाना पर लेके चलने के लिए। तो बोले जो डेढ़ बज चुका है, हम आ रहे हैं छोड़कर, तो ले चलेंगे थाना पर। बस उसी समय उन पे हाथ चला दिए, गाली दे दिए। तो हम लोग जितेंद्र सर के पैर पकड़े, सर आप ये क्या कर रहे हैं, बस हमको भी मारे, ऐसे धक्का दे दिए, मेरा स्वेटर फट गया। उसके बाद हम माला पहने हुए तो उनके हाथ में चला गया, गाली गलौज देने लगे। हम लोग गए, एडमिट कार्ड छीन लिए, गार्ड जो था लेट हो गया था वो एडमिट कार्ड छीन हुआ।
एग्जाम हुआ कि नहीं आप लोग का?
सुनील सर आए पत्रकार, हम लोग के एग्जाम एडमिट कार्ड दिलवाए, निहोरा करके जे सर जाने दीजिए, दे दीजिए सबको। उसके बाद हम लोग एग्जाम हॉल में चले गए और उसके बाद वहाँ पे गए।
हाँ।
अब ये उसके बाद हम
उसके बाद से क्या हुआ?
जी, उसके बाद मेरे पापा जी थे, जी उसके बाद मारते वहाँ से ले गए लोग एग्ज़ाम के गेट पर से।
हम्म। एग्ज़ाम के गए। आपके आपके पति अपराधी हैं कि आ, सेना के जवान हैं?
जी हम सेना के जवान।
अरे बिहार में कौन सुरक्षित है नीतीश कुमार जी? क्या काम करते हैं आप बताइए। और जब भी पत्रकार पूछता है तो क्या हुआ था? अरे यहाँ पे पत्रकारों का हत्या हो जा रहा है। चलिए वो देश वो बिहार बर्दाश्त कर लिया कि बिहार में पत्रकार का हत्या हो गया। अब तो बिहार में आर्मी के जवान सुरक्षित नहीं है, उनको सड़कों पे दौड़ा दौड़ा के मारा जा रहा है। और कौन मार रहा है? वो अपना जितना भी एक्टिवनेस था वो छपरा कांड में दिखाया, सत्तर आदमी पे एफआईआर कर दिया, बस उसके अलावा इस कांड में नहीं दिखाया। और वीडियो वायरल होने के बावजूद जो है वो आर्मी के जवान को जो है जेल में डाल दिया गया। जरा सोचिए, अगर सड़क पे आर्मी का जवान चला है, अगर गाड़ी से धक्का लग गया है, तो क्या इसका मतलब ये है कि उसको दौड़ा दौड़ा के मारा जाए? अगर वो अपराधी है, उसे गलती हुआ है, तो आप जो है संविधान के हिसाब से जो करना था करते। आप उसको दौड़ा दौड़ा के रक्सौल शहर में, जो इंटरनेशनल शहर है, जहां से नेपाल का बॉर्डर लगता है, और वहां पे दौड़ा दौड़ा के मार रहे हैं। जरा सोचिए कि इससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। और अमित शाह जी कल आए थे यहाँ पे, घटना चार पाँच दिन पहले की है। अमित शाह जी से कोई भी चंपारण का नेता जो है ये बात का जिक्र नहीं किया, जबकि गृह मंत्री हैं अमित शाह जी। जरा सोचिए, भर भर के हर गांव से जो है कार्यकर्ता गए थे उनके रैली में। इस गांव से भी, इस गांव से भी गए होंगे, रक्सौल से भी गए होंगे, पूर्वी पश्चिमी चंपारण के हर एक जगह से गए होंगे, लेकिन कोई कार्यकर्ता को हिम्मत नहीं हुआ कि अमित शाह जी से ये बात बोले कि आप गृह मंत्री हैं। और देखिए, एक गृह मंत्री यहाँ पे चंपारण में जो है आके चुनावी सभा को संबोधित कर रहे हैं, उसके बावजूद जो है यही चंपारण में एक आर्मी के जवान को दौड़ा दौड़ा के पीटा जा रहा है। जरा सोचिए, बोलना तो चाहिए था, कोई नेता होता आया कि नहीं, विधायक सांसद कोई आया कि नहीं?
कोई नहीं आया।
अब जब पत्रकार बिहार में सुरक्षित नहीं है, आर्मी का जवान सुरक्षित नहीं है, तो उम्मीद कीजिए कि आप लोग भी सुरक्षित नहीं है। आप लोगों को भी दौड़ा दौड़ा के मारा जाएगा और कोई आवाज नहीं उठाएगा। पटना में पार्किंग के लिए चार लोगों की हत्या, छपरा में आपने देखा होगा, और अमित शाह जी के मंच पर से चिल्ला चिल्ला के नेता बोल रहे थे कि 24 फरवरी को एक बिहार में 12 हत्याएं हुई हैं, और पिछले छह महीना में नित्यानंद राय जी जो गृह राज्य मंत्री हैं वो डेटा बता रहे थे कि 1500 से ज्यादा हत्याएं हो गई है, जो अपने आप में पूरे भारत में रिकॉर्ड है। जरा बताइए, ये चीजें हैं। तो विनती है कि कम से कम अगर ये आर्मी के जवान तो कोई नियम कानून को तोड़ते नहीं हैं, वो सबको पता है, नियम कानून से चलने वाले लोग हैं। सड़कों पे चलने के दौरान जो है उनका हाथ पांव नहीं ना टूटा था जिनको लगा था,
नहीं थोड़ा सा लगा था फिर।
बस क्या लगा था मैं बता देना चाहता हूं। ये गाड़ी का लुकिंग ग्लास निकला हुआ है ना, अब देखिए गाड़ी के बम्पर वम्पर से नहीं लगा था, ये जो लुकिंग ग्लास निकला है ना, ये ये इसी से लगा था ना, इसी से आके बताइए, आइए इधर, इधर बताइए, इससे, इससे, इसी से लगा था ना, इसी से लगा था।
इसी से लगा था। जी, इसी
और इससे कितना चोट लगता है सबको पता है, ये अपने आप बंद हो जाता है, अपने आप बंद हो जाता है।
जी।
जैसे ये ये टच होगा, आपके हाथ से टच होगा, बंद हो गया। देख लीजिए क्या
जी जाम था बहुत जाम।
गाड़ी धीरे धीरे आ, आ, गाड़ी?
बहुत
धीरे धीरे चल।
अब बताइए, आप ही लोग बताइए, जो गाड़ी चलाते हैं सभी ड्राइवरों से मैं पूछना चाहता हूं या जो गाड़ी पर बैठते हैं उनसे पूछना चाहता हूं, जब इस पर लगता है तो अपने आप बंद हो जाता है, इससे कहां से चोट लगेगा?
सोलो में था।
बखेड़ा किया गया फंसाने के लिए, ऐंठने के लिए, पैसा ऐंठने के लिए बखेड़ा किया गया, और वो आर्मी के जवान होंगे।
डिमांड हुआ है अभी एक लाख का डिमांड हुआ है, पूछ लीजिए कि उनको एक
क्या कितना डिमांड हुआ था?
एक लाख का।
लाख केस वापस करने के लिए एक लाख का डिमांड हुआ है कि आप एक लाख दीजिए।
किसने डिमांड, कितना का डिमांड हुआ था?
एक लाख।
एक लाख।
किसने डिमांड किया था?
जितेंद्र सर और पब्लिक थे लोग देने के लिए वहाँ पे।
काहे ला?
एक लाख रुपया दो तभी एग्ज़ाम देने जाए देंगे लोग, गाड़ी छोड़ेंगे लोग।
देने जाने देंगे।
ये बात सत्य है कि झूठ है?
सत्य है सर।
जी सत्य है।
अब जरा सोचिए, आर्मी के जवान के परिवार वालों से जो है एक लाख रुपया मांगा जा रहा है, और वो भी किस कांड में? गाड़ी चल रहा है, पूरा जाम है रक्सौल बाजार में, गाड़ी कितना के स्पीड से चलता है आप लोग बताइए ना? पांच के स्पीड से चलता है, पूरा रक्सौल बाजार जाम रहता है, और वहां पे लगता है इससे ये गाड़ी आएगा, इससे लगेगा, देखिए कैसे बंद हो जाता है लुकिंग ग्लास, और इससे लगता है उसमें बखेड़ा किया जाता है और उसके लिए जो है परिवार वालों को दौड़ा दौड़ा के मारा जाता है। उम्मीद है कि डीएम साहब और एसपी साहब आप लोगों के रहते हुए, एक यूपीएससी अधिकारी के रहते हुए जिसके कंधे पे अशोक स्तंभ होता है, उसके बावजूद जो है एक आर्मी के जवान के साथ इस प्रकार का नाइंसाफ़ी हो रहा है, वो गलत है। बस प्रयास किया जाए, और जेल में डालना ही गुनाह था। आप लोगों ने तो एक गुनाह किया, उसको दौड़ा दौड़ा के मारा, और दूसरा गुनाह किया उसको जेल में डाल दिया, ये गलत है। और इनके साथ पूरा इंसाफ होना चाहिए। और बिहार में जितने भी आर्मी के जवान हैं, चाहे वो भूतपूर्व हो या वर्तमान हो, आवाज़ उठाइए इस परिवार के लिए, वरना आप लोगों के साथ कभी कुछ होगा ना तो कोई आवाज़ उठाने के लिए नहीं रहेगा। और आर्मी के जवान को मैं इसलिए खासकर बोल रहा हूं कि आप लोग तो बॉर्डर पे रहते हैं, आपका परिवार गांव में सुरक्षित कैसे रहेगा? तो जितने भी आर्मी का संगठन है उन सभी से विनती करना चाहता हूं कि आप लोग एक हो जाइए और एक निर्दोष आर्मी के जवान के को इंसाफ दिलाने का प्रयास कीजिए। और उम्मीद है कि आप सभी इस दरवाजे पर भी आएंगे। जय हिंद।